Hello friends, high probability trading के चौथे सीरीज़ में और चौथे पार्ट में Maya Trading ACADEMY आपका स्वागत करता है। फ्रेंड्स, हम लोग इस पार्ट में समझने की कोशिश करेंगे कि कौन से trader जो हैं वो गुड trader हैं और कौन से trader जो हैं वो बैड trader हैं जिनमें इम्प्रूवमेंट की ज़रूरत है। फ्रेंड्स, MARCEL LINK के द्वारा लिखी गई है high probability trading और फ्रेंड्स बहुत ही अच्छी किताब है, आप इसको समझने की कोशिश कीजिए और it will definitely change your trading style. जब आप इसको फिनिश करेंगे तो आप पाएंगे कि आपके थिंकिंग स्किल में चेंजेज आया हुआ है, आप डिफरेंट तरीके से सोच रहे हैं मार्केट के बारे में। Okay friends, let's start. Friends, topic है what makes a trader good. कौन सी चीज़ें हैं जो एक trader को अच्छी trader बनाती हैं। फ्रेंड्स, संक्षेप में कहा जाए तो जो भी trader पैसे बनाते हैं मार्केट से वो बहुत ही हार्ड वर्क करते हैं during non market hours as he does when the market is open. Market में काम करने के साथ साथ, कहने का अर्थ है लाइव मार्केट में जितना वर्क करते हैं उससे कहीं ज़्यादा हार्ड वर्क वो नॉन मार्केट आवर्स में करते हैं। जो भी गुड trader हैं वो एडवांस में जानते हैं कि मार्केट्स में कौन से ट्रेड उन्हें करने हैं और उनका एक्शन क्या होगा। कहने का अर्थ है नेक्स्ट डे मार्केट के बारे में उनके पास एक प्रॉपर प्लान होता है। वे वेट करते हैं मार्केट को एक अपॉर्चुनिटी देने के लिए। मार्केट जब उन्हें अपॉर्चुनिटी प्रोवाइड करता है तब वो अपनी एंट्री बनाते हैं और वो काफ़ी तत्परता से, काफ़ी जल्दबाजी में तब निकलते हैं जब उनकी डायरेक्शन रॉन्ग होती है। कहने का मतलब है when the stock moves against them they exit from the market as soon as possible. Friends, market जब उनके अगेंस्ट जाने लगता है तो वो जल्दी से निकलने की कोशिश करते हैं मार्केट से। यहाँ पे फ्रेंड्स लॉस को कट करने की बात की जा रही है। फ्रेंड्स, वो मार्केट और स्टॉक को ट्रेंड को पहचानने की कोशिश करते हैं और they wait for retracement in order to get into the trade. Friends, market का डायरेक्शन चाहे अप ट्रेंड हो या डाउन ट्रेंड हो, वो सीधी लाइन में कभी भी ट्रेवल नहीं करेगा। गुड trader क्या करते हैं, they always wait for retracement ताकि वो फिर से एंट्री बना सके मार्केट में।
वे do not try to out guess the market और think they are better than the market. Friends, good trader कभी भी अपने आप को मार्केट से बड़ा नहीं समझते हैं और वो मार्केट को आउटगेस करने की कोशिश नहीं करते हैं। वे मार्केट से फाइट नहीं करते हैं फ्रेंड्स। मार्केट जो प्रोवाइड कर रहा है, जो इन्फॉर्मेशन मार्केट प्रोवाइड कर रहा है फ्रेंड्स, उसको वो सिर्फ इन्फॉर्मेशन को देखते हैं, उसकी एनालिसिस करते हैं और उसके अकॉर्डिंगली ट्रेड करते हैं। They never fight with the market. उनका एक अच्छा इमोशन पे कंट्रोल होता है, वो हमेशा फोकस्ड रहते हैं और they do not spread themselves too thin और ओवर ट्रेड, और ना ही वो बहुत ही कम ट्रेड करते हैं और ना ही वे बहुत ही ज़्यादा ट्रेड करते हैं। दैट मीन्स ओवर ट्रेड की बात की जा रही है फ्रेंड्स कि हमें अपॉर्चुनिटी मिलता है तो हमें ट्रेड ज़रूर करनी है, लेकिन हमें इस बात का ध्यान रखना है कि हमें ओवर ट्रेड नहीं करनी है। ओके फ्रेंड्स, नेक्स्ट पॉइंट है कि कौन से trader हैं जिनके सक्सेस होने की चांसेज ज़्यादा है, या कौन से ऐसे गुण हैं जो एक अच्छे trader में होने चाहिए या होते हैं। तो फ्रेंड्स, पहला क्वालिटी है वो है प्रॉपरली कैपिटलाइज्ड। कहने का मतलब है कि उनके पास प्रॉपर कैपिटल होता है फ्रेंड्स। कैपिटल का बहुत ही इम्पोर्टेंट है मार्केट में। अगर आपके पास लेट्स थर्टी के आपके पास अमाउंट है और आप सोच रहे हैं कि तीस हज़ार के वैल्यू से हम फाइव हंड्रेड डेली कमाएं, फ्रेंड्स ये बहुत ही बड़ी एक्सपेक्टेशन है, इट्स नेवर पॉसिबल। फ्रेंड्स, अपने कैपिटल के अकॉर्डिंगली आप प्लान करें, जो आपकी कैपिटल है उसी के अकॉर्डिंगली आपकी एक्सपेक्टेशन होनी चाहिए। तो फ्रेंड्स, प्रॉपर कैपिटलाइजेशन बहुत ही ज़रूरी है मार्केट में सस्टेन करने के लिए। वो ट्रेडिंग को एक बिजनेस समझते हैं, ट्रेडिंग इज़ अ बिजनेस, इस बात को हमेशा दिमाग में बैठा लेना है। और बिजनेस में प्रॉपर रिकॉर्ड मेंटेनेंस होती है फ्रेंड्स, उसको आपको करना होगा। बिजनेस के जो जो क्वालिटी होती है, जो जो उसमें हमें ध्यान में रखने वाली चीज़ें होती हैं, उन सबको ट्रेडिंग में अप्लाई करना होगा फ्रेंड्स। वे लो टॉलरेंस होता है उनमें रिस्क के प्रति। कहने का फ्रेंड्स मतलब है कि रिटेलर क्या करते हैं, जो नोविस trader होते हैं, उन, उनमें रिस्क के प्रति काफ़ी टॉलरेंस होती है, but they are intolerant to the profit. लेकिन प्रॉफिट को सहन करने की क्षमता नहीं होती है। जब प्रॉफिट होता है वो तुरंत एग्जिट करते हैं, लेकिन जब लॉस होता है वो पूरी शांति के साथ बने रहेंगे ट्रेड में। नेक्स्ट है friends, trades only when the market provides an opportunity. Friends, market में जब अपॉर्चुनिटी अवेलेबल होती है तभी वो ट्रेड करते हैं, वो मिल रहा है उन्हें हमेशा। एक और चीज़ मैंने देखा है फ्रेंड्स कि जो नए trader होते हैं उन्हें हर बार ट्रेड मिलता है। वो मार्केट की अपॉर्चुनिटी को नहीं समझ पाते हैं कि मार्केट रियली प्रोवाइड क्या कर रहा है, मार्केट किस टाइप का इंफॉर्मेशन जनरेट कर रहा है, इसे समझना बहुत आवश्यक है फ्रेंड्स। इमोशन पे बहुत ही अच्छी कंट्रोल होती है जो अच्छे trader होते हैं। ओके फ्रेंड्स, नेक्स्ट पैराग्राफ की ओर बढ़ते हैं। ओके, जो भी अच्छे trader हैं उनमें उनके पास एक ट्रेडिंग प्लान होता है जिसके द्वारा वो ट्रेड करेंगे। कहने का अर्थ है कि वो क्या ट्रेड करेंगे इसके, इसका डिसीजन वो पहले से कर लेते हैं। उनके पास एक रिस्क मैनेजमेंट प्लान होता है कि अपने रिस्क को कैसे मैनेज करें। काफ़ी डिसिप्लिन्ड होते हैं फ्रेंड्स, वो फोकस्ड होते हैं। कहने का मतलब है आपको फोकस बनाए रखना है कि क्या ट्रेड करना है और क्या ट्रेड नहीं करना है। उनकी जो भी स्ट्रेटजी होती है, जो भी ट्रेडिंग मेथोलॉजी, मेथेडोलॉजी होती है फ्रेंड्स, उसका वो बैक टेस्ट किए हुए होते हैं। उनको अपने सिस्टम पे यकीन होता है, उस सिस्टम को वो ऑलरेडी फ्रेंड्स जो भी उनका ट्रेडिंग स्टाइल होता है उसको प्रॉपरली बैक टेस्ट किए होते हैं। अब फ्रेंड्स ये तो जाने हम कि अच्छे trader के क्या गुण होते हैं या क्या ऐसी क्वालिटीज़ हैं जो एक अच्छे trader में होनी चाहिए। अब फ्रेंड्स ये देखते हैं कि एक बैड trader और जिसके फेल्योर की ज़्यादा चांस है उसमें क्या-क्या एट्रीब्यूट्स हैं। तो फ्रेंड्स फर्स्ट है अंडर कैपिटलाइजेशन। फ्रेंड्स जो भी नॉविस trader होते हैं उनके पास कैपिटल की कमी होती है। सेकंड पॉइंट है लैक डिसिप्लिन। फ्रेंड्स जो भी नए trader होते हैं उनमें डिसिप्लिन का कोई नाम निशान नहीं होता है। वो ऐसे ही मार्केट में एंटर करते हैं, ऐसे ही एग्जिट करते हैं। और मार्केट भी फ्रेंड्स यही चाहता है कि नए trader मार्केट में आएँ और वही पैसे लेकर के आते हैं मार्केट में जो लगातार लॉस करेंगे।
तो फ्रेंड्स, डिसिप्लिन को आपको कभी फॉरगेट नहीं करना है। और ओवर ट्रेडिंग, ये सबसे बड़ी पॉइंट है। ओवर ट्रेडिंग कभी भी फ्रेंड्स ओवर ट्रेडिंग नहीं करना है। आपको मार्केट अपॉर्चुनिटी प्रोवाइड कर रहा है तो आप ट्रेड कीजिए, लेकिन आप अपना एक डिसिप्लिन बनाइए कि मुझे दो ट्रेड या तीन ट्रेड से ज़्यादा ट्रेड नहीं करना है एक दिन में फ्रेंड्स। तीसरा पॉइंट है, मार्केट को समझते नहीं है। मार्केट क्या इंफॉर्मेशन जनरेट कर रहा है, मार्केट किस डायरेक्शन में मूव कर रहा है, मार्केट क्या प्रोवाइड कर रहा है, दे डोंट अंडरस्टैंड. वो ट्रेड में ऐसे ही घुस जाते हैं, दे रसज इनटू ट्रेड। उनको ऐसा लगता है कि ये अपॉर्चुनिटी छूट जाएगी। मार्केट को हमेशा चेस करेंगे, मार्केट अप ट्रेंड में जाता रहेगा, वो उसको चेस करके पकड़ने की कोशिश करते हैं। एक मूव मिस करने का उनमें काफ़ी भय होता है, डर होता है कि मुझसे ये चांस छूट न जाए। नेक्स्ट पॉइंट है friends, is stubborn and marriage a position और आइडिया। वो काफ़ी जिद्दी टाइप के होंगे, वो फ्लेक्सिबल नहीं हो सकते हैं। वो कोई भी आइडिया कोई प्रोवाइड किया उसके अकॉर्डिंगली ट्रेड करेंगे। वो अपने नॉलेज को इन्हेंस करने की, नॉलेज बढ़ाने की कोशिश नहीं करते हैं फ्रेंड्स। न्यूज़ पे फोकस करते हैं, न्यूज़ को मिस इंटरप्रेट भी करते हैं। न्यूज़ को किस तरीके से लेना है इसका भी प्रॉपर नॉलेज होना चाहिए। वे कोई भी काम को आसानी से करने की कोशिश करते हैं। उनका लॉस जो होता है वो बड़ा होते जाता है। क्यों? क्योंकि वो लॉस वाले पोजीशन को काफ़ी देर तक रन करते हैं, जबकि प्रॉफिट वाले पोजीशन को वो जल्दी कट करते हैं। वही फ्रेंड्स नेक्स्ट पॉइंट है, टेक्स द विनर प्रीमेच्योरली। कहने का अर्थ है कि जब विनिंग ट्रेड होता है तो वो ट्रेड के टारगेट आने से पहले वो एग्जिट मार लेते हैं। ट्रेडिंग को काफ़ी लाइटली लेते हैं। फ्रेंड्स, ट्रेडिंग लाइटली नहीं है, it's a business, try to run it properly. आप इसमें टाइम दीजिए, तब जा कर के आप बेटर मनी अर्न कर पाएंगे। फ्रेंड्स, नोविस ट्रेडर में भी देखा जाता है कि उन, उनका रिस्क जो होता है वो लार्जर होता है। Large risk less profit. Emotion पे कोई कंट्रोल नहीं होता है। ओके फ्रेंड्स, आज के लिए बस इतना ही। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.